Hello everyone, welcome to the alert classes. आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं आपका next chapter, chapter two, acid bases and salts. इसकी हम स्टडी करेंगे आज और ये लेक्चर फर्स्ट है आपका, आज ही हमने स्टार्ट किया है। तो हम बात करेंगे Acids एंड बेस की। सबसे पहले इस चैप्टर में जो बात होगी वो आपकी एसिड एंड बेस की होगी। एसिड की, की प्रॉपर्टी क्या है और बेस की प्रॉपर्टी क्या है, ठीक है। तो जो ये एसिड है वो सोर इन टेस्ट, खट्टे होते हैं। अगर आप इसको टेस्ट करेंगे Acids को तो आपको खट्टा फील होगा। Change the blue litmus to red, जो ब्लू लिटमस होता है उसको रेड कर देते हैं एसिड, है ना। एग्जाम्पल क्या है? Hydrochloric acid H C L इसका एग्जाम्पल है। और कौन कौन से एग्जाम्पल है? H two S O four sulphuric acid. Third example जो है वो है nitric acid H N O three. और जो फोर्थ एग्जाम्पल है आपका वो क्या है? Acetic acid C H three C double O H, ये थ्री है यहाँ पर, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है H C L, H two S O four, H N O three, C H three C double O H. ये जो है ये सब Acids हैं। ये क्या करते हैं, जो लिटमस पेपर होता है वो ब्लू कलर का जो लिटमस पेपर होता है उसको रेड कर देते हैं, ब्लू को रेड कर देते हैं। तो हम समझ जाएंगे ये एसिड की प्रॉपर्टी है, ये एसिड है। और जो Bases होते हैं आपके, बेस होते हैं वो क्या कैसे होते हैं, उनकी प्रॉपर्टी क्या होती है? वो टेस्ट में बिटर होते हैं, है ना, बिटर इन टेस्ट, कड़वे होते हैं। Change red litmus paper to blue, red litmus paper को ब्लू कलर में चेंज कर देते हैं। ये आपका रेड लिटमस पेपर है, इसको इसमें चेंज करेंगे ब्लू कलर में। और ये ब्लू होता है तो उसको रेड में, रेड होता है तो ब्लू में। मार्केट में आप जाएंगे तो आपको ना दोनों कलर के लिटमस पेपर मिलेंगे, ब्लू कलर का भी लिटमस पेपर मिलेगा और रेड कलर का भी लिटमस पेपर मिलेगा। अगर आपको एसिड मिल रहा है तो आप ब्लू लिटमस पेपर को रेड करेंगे, है ना, और बेस मिल रहा है तो रेड लिटमस पेपर को ब्लू करेंगे। तो आप आइडिया लगा सकते हैं भाई बेस क्या है और एसिड क्या है। एग्जाम्पल क्या है Bases के? Sodium hydroxide N A O H, potassium hydroxide K O H, calcium hydroxide C A O H का होल ट्वाइस, ठीक है, calcium hydroxide, ammonium hydroxide N H four O H, ठीक है, ये सब एग्जाम्पल हैं। अच्छा, एसिड और बेस जो होते हैं वो वीक एसिड या बेस भी हो सकते हैं, strong acid and strong base भी हो सकते हैं। तो हम लोग उसकी जो बात है वो आगे करेंगे। टेबल टू पॉइंट थ्री, ये आपकी ncert की टेबल है। Some naturally occurring acid, nature में कौन कौन से एसिड पाए जाते हैं। तो जो आपका विनेगर होता है, विनेगर हम लोग घर में यूज़ करते हैं, उसमें क्या होता है? Acetic acid, C H three C double O H, ठीक है। और जो ऑरेंज है, ऑरेंज खाते हैं हम लोग, सिट्रस फ्रूट, उसमें सिट्रिक एसिड होता है। ऑरेंज है, लेमन है, है ना, लाइम है, वो सब क्या होते हैं? सिट्रिक एसिड होता है उनमें। टेमेरिंड, इमली जो है आपकी इमली, उसमें कौन सा एसिड होता है? Tartaric acid. Tomato, oxalic acid होता है टोमेटो में। और जो आप कर्ड यूज़ करते हैं उसमें क्या होता है? लैक्टिक एसिड, बैक्टीरिया होते हैं जो लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन करते हैं। तो उसमें क्या मिलेगा आपको? कर्ड में, दही में मिलेगा आपको लैक्टिक एसिड। लेमन में आपको क्या मिलेगा? Citric acid. जो सिट्रस फ्रूट होते हैं उसमें ऑरेंज आता है आपका, लेमन आ रहा है, ये सब सिट्रस फ्रूट्स है, है ना। उन सब में क्या होता है? सिट्रिक एसिड होता है, देखिए, है ना। आंट स्टिंग, जो आपको चींटी काटती है, चींटी काटती है तो उसमें क्या होता है? मेथेनोइक एसिड। जैसे हनी बी वगैरह होती हैं, उनके डंक मारती हैं तो उसमें भी मेथेनोइक एसिड आपको मिलेगा, तो आपके जलन सूजन वगैरह ये सब हो जाती है। नेटल स्टिंग, नेटल एक प्लांट है, है ना, तो उसमें कौन सा होता है? उसमें भी मेथेनोइक एसिड होती है, ठीक है, ये वाला एसिड होता है मेथेनोइक एसिड। आंट में आंट काटती है, हनी भी डंक मारती है, हनी भी, मधुमक्खी। और नेटल, नेटल एक प्लांट है जो जंगल में मिलेगा आपको, नेटल प्लांट है। इसकी जो लीव्स होती हैं वो हेयरी लीव्स होती हैं। हेयरी लीव्स में सिक्रेशन होता है मेथेनोइक एसिड का, है ना। वो मेथेनोइक एसिड अगर आप जाएं जंगल में, अगर सपोज़ आप जंगल में जाएंगे तो आपको नेटल प्लांट मिलेगा वहाँ पर। तो नेटल प्लांट जो है उसकी हेयरी लीव्स होती हैं, वहाँ पर जो इसके हेयरी लीव्स में मेथेनोइक एसिड होता है, अगर आप उसको टच कर लेंगे तो मेथेनोइक एसिड जो है वो आपके अंदर पहुँच जाएगा। तो आपकी जो बॉडी है ना, जहाँ आपने टच किया स्किन वगैरह, वहाँ आपको जलन महसूस होगी। तो वहीं वहीं नेटल के पास एक दूसरा प्लांट मिलेगा, डॉग प्लांट, है ना, उसकी लीव्स लीजिए और उस पर मल लीजिए, रगड़ लीजिए आप जहाँ आपको जलन हो रही है, तो आपका ठीक हो जाएगा। तो ये एसिड बेस न्यूट्रलाइजेशन है ये प्रोसेस। तो ये प्रोसेस जो है वो आगे बताएंगे हम आपको, एसिड बेस न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस। जब आप उसको प्लांट की लीफ को, डॉग प्लांट की लीफ को जब आप रगड़ लेंगे तो आपका जो स्किन है बर्न करना बंद कर देगी। तो जो नेटल था उसमें क्या निकल रहा, उसमें क्या निकल रहा था? मेथेनोइक एसिड, वो एसिड था। और जो आपको डॉग प्लांट मिलेगा इसी के आसपास मिलेगा, नेचर में पाया जाता है डॉग प्लांट, तो वो कैसे नेचर का होगा? बेसिक नेचर का, बेस होगा, तभी तो इसके इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर रहा है और हमारी जलन को कम कर रहा है, स्किन वगैरह सही कर देता है। ओके, अब यहाँ बात आएगी एसिड बेस इंडिकेटर की। एसिड बेस इंडिकेटर्स, तो कुछ एसिड बेस इंडिकेटर होते हैं जो बता देते हैं ये एसिड और ये बेस है। Indicate the presence of indicate the presence of acid और बेस। एसिड है या बेस है, इसकी प्रेजेंस को बता देंगे एसिड बेस इंडिकेटर। अब हम लोग बात करेंगे लिटमस सॉल्यूशन की। लिटमस सॉल्यूशन क्या है? It is a natural indicator, natural indicator है ये। It is a purple dye extracted, ये डे नहीं है, ये डाई है, पर्पल कलर की डाई होती है। एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम लाइकेन, लाइकेन में मिलेगा आपको, लाइकेन से लेंगे हम इसको, एक्सट्रैक्ट करेंगे लिटमस सॉल्यूशन को। लाइकेन क्या होते हैं? लाइकेन जो है आपके ये थैलोफाइटा में आते हैं, थैलोफाइटा ये प्लांट ग्रुप है जो एल्गी और फंजाई से मिलकर बना होता है, उसे लाई वो लाइकेन है, ठीक है। जो लाइकेन होते हैं इसकी एक नॉलेज मैं और आपको दे रही हूँ। ये क्या होते हैं? पॉल्यूशन इंडिकेटर होते हैं। जहाँ ज़्यादा पॉल्यूशन है वहाँ पर आपको लाइकेन मिलेंगे नहीं। अगर लाइकेन आपको मिल रहे हैं तो आप समझ लीजिएगा यहाँ का एनवायरनमेंट जो एटमॉस्फेयर है वो अच्छा है, पॉल्यूटेड नहीं है। जहाँ पॉल्यूशन ज़्यादा है वहाँ आपको ये मिलेंगे नहीं लाइकेन, पॉल्यूशन इंडिकेटर है लाइकेन। थैलोफाइटा में आते हैं, फंजाई और एल्गी से मिलकर बने होते हैं लाइकेन, ठीक है। इससे एक्सट्रैक्ट होती है, डाई एक्सट्रैक्ट होती है, एक पर्पल डाई है जो कि ना ही तो एसिडिक होती है ना ही बेसिक होती है, नेचर में पर्पल कलर की होती है। और जो ये लिटमस सॉल्यूशन है ये नेचुरल इंडिकेटर है, ठीक है। इसी तरह दूसरा एग्जाम्पल है रेड कैबेज लीफ, लीव्स होती हैं इसकी रेड कैबेज की, वो भी नेचुरल इंडिकेटर है। पत्ता गोभी जो होता है वो, coloured petals of petunia and turmeric, ठीक है। पटूनिया की जो होती है पेटल्स जो होते हैं, कलरफुल पेटल्स होते हैं, वो नेचुरल इंडिकेटर है क्योंकि नेचर में पाए जाते हैं। और टर्मरिक, हल्दी आपकी नेचुरल इंडिकेटर है। अच्छा, जो हम मैंने शॉर्ट वीडियो में जो एक्सपेरिमेंट आपको बताया है, जैसे टर्मरिक का है ना, हल्दी का, जब ये बेस में बेस इसमें डालेंगे तो क्या इफेक्ट आएगा और एसिड डालेंगे तो क्या इफेक्ट आएगा टर्मरिक में। और शॉर्ट वीडियो में एक दूसरा एक्सपेरिमेंट बताया है हिबिस्कस, हिबिस्कस हिबिस्कस लीफ है आपकी, हिबिस्कस पेटल्स, पेटल्स। आपने उसका फ्लावर तो देखा ही होगा, है ना, हिबिस्कस का। तो वो जो पेटल्स हैं उसका मैंने आपको बताया एसिड बेस बिहेवियर कैसे आप चेक करेंगे, लिटमस पेपर की तरह कैसे वर्क करेगा। तो ये हिबिस्कस के बारे में बताया शॉर्ट वीडियो में, टर्मरिक के बारे में बताया, आप जाकर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में होगी। तो आपको ये बात पता चल गई लिटमस सॉल्यूशन के बारे में। और फैक्ट्री इंडिकेटर, अच्छा जो स्मेल से ही आप आइडिया लगा लेंगे भाई ये एसिड और ये बेस है, स्मेल से। Show odour change in acidic और बेसिक मीडिया, एग्जाम्पल है ऑनियन एंड क्लोव, ठीक है। तो आप इसके एग्जाम्पल पता लगा लेंगे कौन कौन से ऑनियन और क्लोव, इसके ऑर्डर से आप आइडिया लगा लेंगे कि भाई ये एसिड और ये बेस है। बेस होगा तो अलग स्मेल देगा, एसिड होगा तो अलग स्मेल देगा। आपके ncert में एक्सपेरिमेंट भी दिए हुए दिए हुए हैं, आप घर पर ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो लिटमस सॉल्यूशन है आपको ये पता चल गया, लिटमस सॉल्यूशन लाइकेन से मिलेगा आपको, पर्पल कलर की डाई होती है जो आप लाइकेन से एक्सट्रैक्ट करेंगे। और फैक्ट्री इंडिकेटर है ये ये भी आपको पता चल गया। अब हम लोग देखेंगे एसिड बेस इंडिकेटर्स। जो एसिड बेस इंडिकेटर हैं वो कौन कौन से हैं? ब्लू लिटमस सॉल्यूशन, ये इंडिकेटर्स हैं यहाँ पर, और ये एसिड है और ये बेस है। तो यहाँ पर जो ब्लू लिटमस सॉल्यूशन है, अगर हम ब्लू लिटमस सॉल्यूशन जो है इंडिकेटर है उसको लेंगे, एसिड अगर डा, डालेंगे उसमें, है ना, तो वो क्या होगा, रेड कलर का हो जाएगा ब्लू लिटमस सॉल्यूशन। और अगर बेस डालेंगे उसमें तो नो चेंज, किसी तरह का कोई भी चेंज नहीं होगा बेस डालने पर। अगर रेड लिटमस सॉल्यूशन है तो नो चेंज एसिड में, किसी तरह का कोई चेंज नहीं होगा रेड। और अगर बेस है तो रेड को ब्लू कर देगा, ब्लू। इसको याद कैसे रखेंगे, जैसे एसिड है तो इसको उसको याद ऐसे रखेंगे, अगर एसिड है तो यहाँ पर अनिल है ना, और अगर बेस है तो कैसे याद रखेंगे, बेलन, इस तरह याद रखेंगे। एसिड है, आ से एसिड है ना, और ना से नीला, और ये लाल, ला से लाल, तो ये क्या करेगा, ब्लू को रेड कर देगा, नीले को लाल कर देगा। इस तरह याद रखेंगे हम लोग अनिल से। और बेलन को कैसे याद रखेंगे, बा से बेस है, है ना, और ला से लाल और ना से नीला, रेड को ब्लू कर देगा। इस तरह याद रखेंगे हम लोग। अगर एसिड है तो नीले को लाल कर देगा, और अगर बेस है तो लाल को नीला कर देगा, ठीक है। इस तरह आप याद रखेंगे। मैं साफ करके लिख दूँ।
एसिड है तो आपको लिखना है अनिल। लिटमस पेपर के बारे में ये लिटमस पेपर को कर देगा, लिटमस सॉल्यूशन को करेगा अनिल बेलन। ओके, इस तरह आप याद रखेंगे, ये ये ट्रिक है याद करने की, कंफ्यूज नहीं होंगे आप, कंफ्यूज हो जाएंगे कि भाई रेड को ब्लू कर रहा है, ब्लू को रेड कर रहा है, क्या कर रहा है, तो इस ट्रिक से आप याद रख सकते हैं। अब टर्मरिक है, टर्मरिक हल्दी अगर आपने ली तो अगर आपने उसमें एसिड डाला तो किसी तरह का कोई चेंज नहीं होगा, और अगर आपने बेस डाला तो वो रेड कलर का हो जाएगा। बेस डाला है तो वो रेड कलर का हो जाएगा, और अगर आपने एसिड डाला है तो नो चेंज। और डी जो है वो मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज क्या है, सिंथेटिक इंडिकेटर है, तो ये रेड कलर का हो जाएगा एसिड की प्रेजेंस में, और बेस की प्रेजेंस में येलो कलर का हो जाएगा। तो आप आइडिया लगा लेंगे, अगर रेड हो रहा है सॉल्यूशन मिथाइल ऑरेंज का तो वो एसिड है, और अगर येलो कलर का हो रहा है तो आप आइडिया लगा लेंगे भाई हमने इसमें बेस मिलाया है। और जो फिनोफ्थलीन है ये कलरलेस होता है, अगर आप इसमें एसिड डालेंगे तो किसी तरह का कोई भी चेंज नहीं होगा, है ना, नो चेंज। और अगर आप इसमें बेस मिलाएंगे तो ये पिंक कलर का हो जाएगा फिनोफ्थलीन। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा, ये सब इंडिकेटर है, इससे हम पता लगाएंगे हमारा एसिड है या बेस है, ये सब इंडिकेटर है आपको। ये टर्मरिक तो आपको घर में ही मिल जाएगी, और इसका एक्सपेरिमेंट भी मैंने आपको कराया, तो आप देख लीजिएगा शॉर्ट वीडियो में। ये मिथाइल ऑरेंज है, ये फिनोफ्थलीन है। डाइल्यूट एसिड, डाइल्यूट एसिड क्या होते हैं, contain only a small amount of acid and a large amount of water. जो एसिड है वो कम अमाउंट में मिलेगा आपको, लार्ज अमाउंट में क्या मिल जाएगा, वाटर। कंसनट्रेटेड एसिड क्या होता है, इसमें क्या होता है, एसिड आपको ज़्यादा अमाउंट में मिलेगा, वाटर लेस अमाउंट में मिलेगा। तो contain a large amount of acid and a small amount of water, ठीक है। तो डाइल्यूट और कंसनट्रेटेड का मीन तो हमने आपको पहले ही बता दिया, कंसनट्रेटेड है तो सॉल्यूट ज़्यादा होगा, सॉल्वेंट कम होगा, और अगर डाइल्यूट है तो सॉल्यूट कम होगा और सॉल्वेंट ज़्यादा। लिटमस टेस्ट, तो यहाँ पर जो ब्लू लिटमस पेपर है, ब्लू है ना, तो मैंने आपको क्या बताया था, अगर एसिड है, एसिड अनिल, तो वो क्या कर रहा है, ब्लू को रेड कर रहा है, नीले को लाल कर रहा है, तो ब्लू लिटमस पेपर को रेड में चेंज कर रहा है, ठीक है। समझ में आ गया आपको। लिटमस पेपर आपने लिया, सॉल्यूशन में डाला, वो एसिड है क्या बेस है हमें क्या पता क्या है, तो अगर वो ब्लू से रेड हो रहा है तो वो एसिड है। और इसी तरह रेड लिटमस पेपर आपने यूज़ किया तो अगर बेस है तो वो क्या होगा, red litmus turn to blue, है ना। तो बेस से क्या होगा, बेलन, लाल से नीला हो रहा है, red litmus paper turn blue, ठीक है। ये लिटमस पेपर है।
ये सब। और ये पीएच पेपर है, ये बता रहा है पीएच की वैल्यू क्या क्या है, one two three four five six seven, seven neutral होती है, यहाँ पर ये न्यूट्रल है सेवन, और ये वेरी बेसिक फोर्टीन। और अगर हम इस साइड चलेंगे तो ये कौन सा है, वेरी एसिडिक। ओके, तो यहाँ आपका क्लियर हो गया लिटमस टेस्ट। तो अभी तक आपने alert classes को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक इंस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो कीजिए, टेलीग्राम पर आप हमें ज्वाइन कीजिए, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, है ना, और और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिए। So thanks for watching.